हाय गाइस तो यार आज हमने लास्ट वीडियो में देखा था Group Anagrams का अप्रोच वन, ठीक है, जिसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमने देख ली थी। अब उस मैंने बताया था कि कंस्ट्रेंट में ये दे रखा था कि जितने भी इनपुट हैं, जितने भी इनपुट है वो लोअर केस इंग्लिश लेटर्स हैं, ठीक है। ये किसी कारण से ही दिया हुआ है ना, तो देखते हैं कि ये कैसे हेल्प करता है एक बेटर सोल्यूशन के लिए, ठीक है। तो हमने तो एक अप्रोच तो देख रखा था जिसमें हम क्या करते थे, सॉर्ट कर लेते थे और मैप यूज़ करते थे। तो सॉर्ट करने का लग जाता था O of N log N, ठीक है, और टोटल मान लेते हैं, अ, के एलिमेंट्स थे, तो के इंटू एन लॉग एन, ठीक है। अब देखते हैं कि हम कैसे इसको और बेटर तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, यूजिंग द कंस्ट्रेंट कि सारे लोअर केस इंग्लिश लेटर्स हैं। तो पहले तो देखो यार कि ये मेरा इनपुट है, है ना, सारे लोअर केस इंग्लिश लेटर्स हैं, तो मैंने एक अरे बना लिया छब्बीस साइज़ का, ठीक है। इंडेक्सिंग कर ली zero one two three four, ठीक है, twenty, twenty four, twenty five, twenty six, ठीक है। और हर एक इंडेक्स, अ, रिप्रेजेंट कर रहा है हर एक लेटर को, ठीक है। तो सबसे पहले आते हैं ईट के पास, ठीक है। चलो पहला पहला वर्ड पकड़ लिया ईट, तो ई एक है, ए एक है, टी एक है, ठीक है, ई एक है, ए एक है, टी एक है, ठीक है। तो ईट का हमने, ईट को हमने रिप्रेजेंट कर लिया इस अरे में, ठीक है। तो इस अरे में जो जो लेटर्स भरे हुए हैं, मतलब जो जो लेटर्स का फ्रीक्वेंसी ज़ीरो नहीं है उसको लिख लेते हैं यहाँ पर। ए की फ्रीक्वेंसी एक है, बी की फ्रीक्वेंसी कुछ नहीं है, सी की फ्रीक्वेंसी कुछ नहीं है, डी की फ्रीक्वेंसी कुछ नहीं है, ई की फ्रीक्वेंसी एक है, ई लिख लिया। एफ की फ्रीक्वेंसी कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, टी की फ्रीक्वेंसी है तो टी लिख लिया। तो मुझे एक स्ट्रिंग मिला, चलो ठीक है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं नेक्स्ट वर्ड में आता हूँ, ठीक है। मैं आ गया टी के पास, ठीक है। तो टी को भी फिल करते हैं एक बार। सबसे पहला कैरेक्टर टी का टी है वन, दूसरा कैरेक्टर ई है वन, पहला कैरेक्टर, लास्ट कैरेक्टर ए है दैट इज़ वन, ठीक है। हमने टी को भर दिया इसमें। अब देखते हैं फिर से इस अरे में, इस अरे में जो जो नॉन ज़ीरो फ्रिक्वेंसी वाले हैं उनको लिखते हैं। ए, बी को नहीं लिखेंगे, सी को नहीं लिखेंगे, डी को नहीं लिखेंगे क्योंकि सबकी फ्रिक्वेंसी ज़ीरो है। ई को लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि ई की फ्रिक्वेंसी ज़ीरो नहीं है। कितनी बार लिखेंगे, एक ही बार लिखेंगे ना, क्योंकि फ्रिक्वेंसी वन है। और टी को देखो, टी को भी एक बार लिख सकते हैं, इसको लिख लिया, ठीक है। अब तक आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या कर रहा हूँ। आपने नोटिस किया, जब ई ए टी को मैंने इस फ्रिक्वेंसी टेबल में पॉपुलेट किया तो, और हमने जब स्ट्रिंग बनाया इस टेबल से, जो जो नॉन ज़ीरो वाले कैरेक्टर्स है, तो ए ई टी मिला। सिमिलरली टी ई ए को जब किया हमने इस अरे में पॉपुलेट, फ्रिक्वेंसी को पॉपुलेट किया और एक स्ट्रिंग बनाया इसमें ट्रेवर्स करके, तो ए ई टी मिला, दोनों सेम है, देख रहे हो। तो इसका मतलब अगर मैंने एक मैप बनाई होती, ठीक है, मैप बनाई होती स्ट्रिंग, है ना, और वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है। तो ध्यान दो यहाँ पर, ए ई टी जो आया ना, ए ई टी आया, यहाँ स्टोर किया। ए ई टी किसके लिए आया था, ईट के लिए आया था ना, ई ए टी के लिए, तो यहाँ पर ई ए टी डाल लिया, ठीक है। दोबारा ए ई टी आया था ना, किसके लिए आया, टी के लिए आया, टी ई ए के लिए, तो टी ई ए भी यहाँ डाल दिया। देख रहे हो आप सोल्यूशन की तरफ बढ़ रहे हो धीरे धीरे, है ना। और आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। आपको सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है इस बार, है ना। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आता हूँ टैन में, ठीक है। बाकी सबको हटा लेते हैं, इनका काम हो चुका है। अब मैं हूँ टैन में, ठीक है। तो टैन का पहला कैरेक्टर टी है, यहाँ पर वन लिख दिया। दूसरा कैरेक्टर ए है, यहाँ वन लिख दिया। तीसरा कैरेक्टर एन है, एन कहाँ पर है, यहाँ वन लिख दिया। तो चलो ठीक है, भर दिया इस अरे को। अब इस अरे में इटरेट करके जो जो मुझे कैरेक्टर्स मिल रहे हैं उतनी बार लिख लेते हैं। ए मिला, एन मिला, फिर टी मिला। चलो ठीक है, वो तो इस मैप में है नहीं, तो यहाँ लिख देते हैं एंट। किसके लिए मिला था, टैन के लिए मिला था ना, टैन के लिए मिला। चलो ठीक है, ये हो गया, इसको इरेज करते हैं। अब आते हैं टैन एट में आते हैं ना, इसमें आते हैं, ठीक है। इसको पॉपुलेट करते हैं ए टी ई। अब हो गया एट यहाँ पॉपुलेट कर लिया। अब फिर से ट्रेवर्स करते हैं इस अरे में, ए आया, ई आया, टी आया, ठीक है। ए ई टी हमारे इस मैप में है, यस है। किसके लिए आया, एट, एट के लिए है ना, तो ए टी ई के लिए आया, ठीक है। देख रहे हो कितना सिंपल हो गया ये सोल्यूशन भी बहुत इजी है। अब हम आते हैं नैट में, अ, इसको इरेज कर लेते हैं पहले, ठीक है। चलो फिल करते हैं नैट के लिए। वन, एन है वन, ए है वन, टी है वन, ठीक है। इसको लिखते हैं शुरू से, ए है मेरा वन, बाकी सब ज़ीरो है, बाकी सब ज़ीरो, एन है मेरा वन, उसके बाद टी है मेरा वन, एंट आ गया, ठीक है। एंट ऑलरेडी है क्या मैप में, यस है। तो किसके लिए आया था एंट, नैट के लिए आया था, तो नैट लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। देख रहे हो आपका आंसर बनता ही चला जा रहा है।
अब आते हैं हमारे next B A T T, ठीक है। चलो लिखते हैं, पहले पुराने वाले फ्रिक्वेंसी को मैं इरेज कर दूं, ठीक है। बी है मेरा वन, ए है मेरा वन, फिर टी टी दो है ना, तो टी को दो बार लिख दिया, यहाँ टू कर दिया फ्रिक्वेंसी। चलो अभी अभी इस अरे में ट्रैवर्स करके इसको अरे वर्ड बनाते हैं। ए आएगा एक बार, बी आएगा एक बार, टी आएगा दो बार, है ना, तो टी आया दो बार, ए बी टी टी बना मेरा वर्ड, है ना। तो ए बी टी टी इस मैप में है क्या? नहीं है, तो लिख देते हैं ए बी टी टी। किसके लिए आया था? बी ए डबल टी के लिए आया था ना, तो यहाँ लिख देते हैं बी ए डबल टी के लिए आया था, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट वर्ड में अपने। नेक्स्ट वर्ड है हमारा टी ए बी टी, ये है ना, इसको चलो भरते हैं यहाँ पर। टी है मेरा वन, फिर ए आया, फिर बी आया, फिर टी आया, तो टी यहाँ दो हो गया ना फिर से। अब इसको लिखते हैं फिर से, ए आया एक बार, बी आया एक बार, फिर टी आया दो बार। ए बी टी टी है क्या मेरे मैप में? यस है। उसके करस्पॉन्ड किसके करस्पॉन्डिंग आया था? टी ए बी टी के करस्पॉन्डिंग आया था, तो टी ए बी टी, ठीक है। हमने सारे स्ट्रिंग को आ, देख लिया है अपने इनपुट में, है ना, और हमने अपना सारा मैं आंसर भी बना लिया। आप ध्यान दो, आपने आपको आंसर मिल चुका है ऑलरेडी, देख रहे हो, आपको आंसर मिल गया। ये हमारा एक ग्रुप हो गया, ये हमारा एक ग्रुप हो गया, ये हमारा एक ग्रुप हो गया। मैप में ट्रेवर्स करके आंसर रिटर्न कर दो। देख रहे हो कितना सिंपल था। हमने यहाँ Sorting नहीं करी, आपने नोटिस किया? हमने Sorting नहीं करी, हमने बस एक 26 साइज़ का अरे यूज़ किया, ठीक है, और हर एक लेटर को ट्रैवर्स करके उसकी फ्रिक्वेंसी डाली और जो वर्ड बन रहा था उसको बना लिया। तो मान के चलते हैं हमारा जो इनपुट है उसका साइज़ एन है, ठीक है, और हमने क्या किया, हर एक इनपुट में एन, हर एन इनपुट में ट्रैवर्स किया, एन साइज़ के इनपुट में, फिर हर एक वर्ड को हम हर एक वर्ड को में ट्रैवर्स करके उनके कैरेक्टर को फिल कर रहे थे, फ्रिक्वेंसी को, ठीक है। तो मान लेते हैं सबसे सबसे बड़ा वर्ड का लेंथ के रहा होगा, के, ठीक है। फिर दोबारा इस, इस अरे में, है ना, इस अरे में हम दोबारा ट्रैवर्स कर रहे हैं जो कि 26 का इसका है, ठीक है। तो के हुआ कि मैं हर एक स्ट्रिंग को ट्रैवर्स कर रहा हूँ और 26 किसके लिए है, इस अरे में ट्रैवर्स करने के लिए, क्योंकि मुझे फ्रिक्वेंसी सेलेक्ट करनी है ना, मुझे फ्रिक्वेंसी देखनी है और उससे स्ट्रिंग बनाना था जो, ताकि मैं मैप पे ऑपरेट कर सकूँ, ठीक है। 26 कांस्टेंट उसको इग्नोर कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा एन इंटू के, ठीक है, which is much much better than the last approach. Last approach क्या था, आ, हर एक वर्ड को सॉर्ट कर रहे थे, तो के लॉग के मान लो, और एन मेरा इनपुट था, एन इंटू के लॉग के, और ये है N K, which is far better, ठीक है। तो चलो इस अप्रोच को भी हम सॉल्व करते हैं कोड करके, ठीक है।
तो हमने लास्ट वीडियो में क्वेश्चन देख ही लिया था, ठीक है। ये अब हम दूसरे अप्रोच से सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है, जो मैंने अभी समझाया है। तो सबसे पहले तो साइज़ निकाल लेते हैं, S T R S dot size, ठीक है। उसके बाद एक मैप ले लेंगे, ठीक है, string vector of string M P, ठीक है, और हमारा एक vector of vector of string result होगा, है ना, जो हमको रिटर्न करना होगा। तो अब इटरेट करते हैं इस पर, इन अपने इनपुट पे, int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus, ठीक है। तो मैंने क्या कहा था कि मैं हर एक वर्ड को लूँगा, ठीक है, string word S T R S F I, इस वर्ड को लूँगा, और मैंने क्या कहा कि मैं उस वर्ड को, उस वर्ड की फ्रिक्वेंसी स्टोर करूँगा एक ट्वेंटी सिक्स का साइज़ के अरे में, और वहाँ से एक वर्ड जनरेट करूँगा। तो ये काम करने के एक अलग से फंक्शन बना लेते हैं, new word is equal to generate, ठीक है, जनरेट करेगा और मुझे रिटर्न कर देगा एक नया वर्ड, जिसको मैं मैप में स्टोर करूँगा। और किसके अगेंस्ट ये न्यू वर्ड आया होगा, जो मेरा ये वर्ड था इसके अगेंस्ट आया होगा ना, पुश बैक वर्ड, ठीक है। तो ये मेरा मैप में आ जाएगा, ठीक है। फिर वही उसी तरह हम फिर से अपने मैप में इटरेट करके result dot push back result में डाल देंगे अपने I T dot second को, सेम उसी तरह जैसे लास्ट टाइम किया था, और हम रिटर्न कर देंगे अपने रिजल्ट को। अब अब आता है मेन पार्ट, ये जो जनरेट फंक्शन है, ठीक है, यही तो मेन है ना। तो ये क्या रिटर्न करेगा, string generate string and word, ठीक है, ये एक वर्ड ले रहा है। अब मैंने क्या बोला था कि मैं एक अरे लूँगा ट्वेंटी सिक्स के साइज़ का, जिसमें मैं इस वर्ड पे इटरेट करके इसकी फ्रिक्वेंसी स्टोर करूँगा, ठीक है। तो इसकी फ्रिक्वेंसी स्टोर करने के लिए याद करो कैसे करते थे, C H minus A plus plus, ठीक है। ये फ्रिक्वेंसी स्टोर हो गई, और जो मुझे न्यू वर्ड मिलेगा, ठीक है, वो मैं यहाँ फॉर्म करूँगा, ठीक है। इटरेट करते हैं उसी अरे में। मैंने क्या कहा था कि इस अरे में फिर मैं इटरेट करूँगा, ठीक है। तो int I is equal to zero, I is less than twenty six, I plus plus, twenty six size का अरे है। पहले तो फ्रिक्वेंसी निकाल लेते हैं। इंट फ्रिक्वेंसी क्या है, word sorry A R R of I, ठीक है, जितनी फ्रिक्वेंसी है। और फ्रिक्वेंसी अगर ग्रेटर देन ज़ीरो तभी करेंगे ना, if frequency is greater than zero तो मैं क्या करूँगा, इस न्यू वर्ड में उसको ऐड कर लूँगा, न्यू वर्ड में उसको ऐड कर लूँगा जो नया वर्ड बनेगा, ठीक है। तो नया वर्ड बनाने के लिए उस फ्रिक्वेंसी, जितनी फ्रिक-, मान लेते हैं फ्रिक्वेंसी 2 थी, अगर फ्रिक्वेंसी 2 थी तो मैंने 2 बार टी को ऐड किया था, याद है, है ना। तो 2 बार टी बनाना है और स्ट्रिंग फ्रीक्वेंसी 2 होगी और कैरेक्टर क्या है मेरा, ए आर, सॉरी फ्रीक्वेंसी है और कैरेक्टर है मेरा C H plus A, sorry I plus A, ठीक है। इसको मैं रिटर्न कर दूंगा न्यू अंडरस्कोर वर्ड, ठीक है। ये आपको ध्यान देना होगा कि आपको कैरेक्टर अगर निकालना है गिवन इंडेक्स से तो आप आई प्लस ए करोगे तो आपको कैरेक्टर मिल जाएगा कॉरस्पॉन्डिंग, और आपको जब इंडेक्स निकालना होता था तो याद करो सी एच माइनस ए करते थे, ठीक है। एंड I guess आपको ये पता होगा, ये काफ़ी कॉमनली यूज टेक्निक है, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं। Okay, we are able to pass the example test cases. Let's see if we are able to pass all the example test cases. We have 3 examples. Mm, great. Let's submit it. Great. So we have passed all the test cases, and if you see, it is much faster than our last approach, है ना? तो I hope आपको समझ में आया हो, and I think it's a very good solution, far better than the last one, ठीक है। और, uh, I hope आपको समझ में आया हो। कोई भी डाउट हो आप कमेंट में रेज करो, I try to help you out. See you guys in next video. Thank you.